Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम NCERT Solution डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पर आप कंप्लीट कर चुके हो, class 6 history का चैप्टर, चैप्टर है आपका प्यारा सा Ashoka the emperor who gave up war. ठीक है, तो वो एम्परर जिसने लड़ाई छोड़ दी, क्यों छोड़ी, क्या कैसी कहानी थी, वो सब कुछ हम पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो तक। थ्योरी पार्ट पे चैप्टर हमारा पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब हम इस चैप्टर से जो NCERT क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपकी बुक में भी है, मेरे पास भी है, लेकिन मेरे पास सोल्यूशन है जो आपके पास नहीं है। ठीक है, तो उन सोल्यूशन को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स को हम देखने वाले हैं। फाइन, तो देखो क्या क्या है यहाँ पे, आपको ट्रू फॉल्स भी मिल जाएंगे, फिलअप्स भी मिल जाएंगे, ठीक है, और कुछ क्वेश्चंस भी हैं, तो इन सारी चीजों को हम कंप्लीट करने वाले हैं यहाँ पे। क्लियर? तो पहला क्वेश्चन क्या है, make a list of the occupations of people who lived within the Mauryan Empire. Mauryan Empire में बहुत सारे लोग रहते थे, ऐसा नहीं है ना कि साम्राज्य है तो सिर्फ सम्राट रहेंगे और उनकी वाइफ उनके बच्चे रहेंगे, और भी आम जनता रहती थी। तो जो आम जनता थी वो किस ऑक्यूपेशन को फॉलो करती थी, मतलब क्या काम करती थी, वो बताना है। अब आपने पूरा चैप्टर पढ़ा तो आपको समझ में आ गया कि हाँ लोग ये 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 काम करते थे, ठीक, क्या क्या काम करते थे। तो the different occupations followed by the people were क्या क्या, पहला फार्मिंग, लोग खेती करते थे, दिखती बात है। मैंने आपको बताया है कि इंडियन सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी क्या वर्ल्ड की किसी भी सोसाइटी में चले जाओ, इनिशियल लेवल पे हमेशा एग्रीरियन सोसाइटी ही रही है, सब खेती से ही जुड़े हुए रहते थे। क्यों? क्योंकि खेती सीधे सीधे आपका जीवन का क्या एक मतलब कह सकते हैं एक बेसिक पायदान है, जिससे आप क्या कर सकते हो, एक बेसिक स्टेप है जहां पे आप अगर खेती नहीं करोगे तो खाओगे क्या, खाओगे नहीं तो जियोगे कैसे, ठीक है। तो लोग क्या करते थे, फार्मिंग, फार्मिंग के बाद में पेस्टोरल फार्मिंग। पेस्टोरल फार्मिंग मतलब क्या है कि जानवरों को पाल के रखते थे, ठीक है, एनिमल प्रोडक्ट्स जो रहते थे, तो घी दूध इन सारी चीजों से भी अपना जीवन यापन करते थे। तो पेस्टोरल फार्मिंग, कारपेंट्री, मैसनरी, ठीक है। अब आपने देखा होगा फोर्ट्स बनाए जाते थे, लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता था, तो कारपेंटर्स भी थे, ठीक है। मैसनरी तो अब ईंट मिट्टी का काम करने वाले लोग भी थे, ठीक। गवर्नमेंट ऑफिशियल, अब वो पूरा एम्पायर जो तो उसमें एडमिनिस्ट्रेशन के लिए गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी लगते थे, तो कुछ लोग गवर्नमेंट ऑफिशियल होते थे। And many people were employed in royal army. और अब क्योंकि साम्राज्य है, ठीक है, एक एम्पायर है इतना बड़ा, तो उस एम्पायर को दूसरे एम्पायर के ऊपर हमला करना है, दूसरे एम्पायर के हमले से बचना है, तो इसके चलते क्या है, रॉयल आर्मी की भी जरूरत पड़ती थी। तो ये सारी आपने जो देखी ये ऑक्यूपेशंस हुआ करती थी मौर्यन एम्पायर में। क्लियर हुआ? चलो आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है complete the following sentences, fill up है आपके पास यहाँ पे, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, अब देखो चैप्टर पढ़ा है ना आपने, तो आपको क्या करना है, उधर से अपने तरफ से आंसर मन में देना है, ठीक है। मुझे सुनाई नहीं देगा लेकिन आपको आंसर अपने मन में देना होगा। फिलअप से तो मेरे आंसर बताने से पहले आपके मन में आंसर आ जाना चाहिए। क्लियर है? देखो, officials collected dash from the area under the direct control of the ruler. जो एरिया डायरेक्ट कंट्रोल में रहता था रूलर के, जो एम्पायर था, तो ऑफिशियल्स वहां से क्या कलेक्ट करते थे? कद्दू नहीं, ठीक है, टैक्स कलेक्ट करते थे ना, तो टैक्सेस लिखना है। Taxes were being collected by the, uh, from the area under the control of the ruler. फिर क्या है, रॉयल प्रिंस, ठीक है, royal princes often went to provinces as, अब मैंने आपको बताया था कि जो मेन सेंटर था पाटलिपुत्र, वहां से तो खुद एम्परर रूल करता था, लेकिन और भी इंपॉर्टेंट सेंटर थे जैसे तक्षशिला हो गया, जैसे उज्जैन हो गया। तो यहां पे क्या किया जाता था, जो राजा थे, ठीक है, राजा अपने बेटों को क्या कर देते थे, पहुंचा देते थे कि आप जाओ, आप इन प्रोविंस पे, इस एरिया पे क्या करना, उन सब सेंटर्स पे गवर्नर बन के जाना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, गवर्नर, गवर्नर्स, ठीक, ये लिखते चलना आप आपकी बुक में। क्या है फिर अगला, the Mauryan rulers try to control dash and dash which were important for transport. Mauryan rulers थे वो किन चीजों को कंट्रोल करते थे जो ट्रांसपोर्टेशन के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट होता था, तो रोड्स को कंट्रोल करते थे वो, ठीक, रोड्स, रोड्स के साथ साथ में एक और चीज, लेफ्टी हूं तो इधर से लिखना आसान रहता है, ठीक है, roads and rivers, rivers, roads और रिवर्स को कंट्रोल किया जाता था ताकि क्या हो, ताकि आप जो एरियाज हैं, एरियाज अदर देन सेंटर, जो सेंटर कैपिटल्स थे, सब कैपिटल्स थे, उसके अलावा भी जो एरिया उसे भी कंट्रोल कर सको। अगला question, people in forested regions provided the Mauryan officials with dash. अब आपको यह भी पता है कि एम्पायर में कुछ सेंटर्स थे, कुछ ऐसा एरिया था जो सेंटर से दूर था, और जंगल, ठीक है, जंगल भी था, फॉरेस्टेड ट्रैक्स भी थे। तो जहां जंगलों में जो लोग रहते थे वो इंडिपेंडेंट तरह से रहते थे, लेकिन फिर भी वो राजा को कुछ देते थे। क्या देते थे राजा को? तो वो लोग राजा को, they were, they people in forested region provided the Mauryan officials with, आपने क्या पढ़ा था, एलिफेंट्स प्रोवाइड कर देते थे, टिम्बर, ठीक है, हनी, वैक्स। तो इसमें से आप एक दो चीजें कुछ भी लिख सकते हो। तो हम जैसे लिख देते हैं क्या, टिम्बर्स, ठीक है, टिम्बर्स प्रोवाइड करते थे, ठीक है, ये टिम्बर्स। टिम्बर्स के बाद में और क्या प्रोवाइड किया जाता था, तो हम लिख सकते हैं हनी, शहद, ठीक है, जंगलों में बहुत बड़े बड़े क्या बोल सकते हैं हनी बीज होते थे, तो वहां से जो शहद मिलता था उस शहद को राजा को आ, कह सकते हैं टैक्स के फॉर्म में या फिर ट्रिब्यूट के फॉर्म में दे देते थे। हनी, ठीक है, हनी के बाद में आप वैक्स भी लिख सकते हो एक, क्लियर। तो ये सारी चीजें आ गया समझ में। तो ये आपके फिलअप्स लिख दिए, कंप्लीट दी फॉलोइंग सेंटेंस आपके यहाँ पे कंप्लीट हो गए। तो ये सारे आंसर्स आपको लिखना रहेंगे, आशा करता हूं आपने लिख लिए हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, इसे हम क्या कर देते हैं, इरेज कर देते हैं, क्लियर। तो अब देखो अगली चीज और क्या है, अगली इंपॉर्टेंट चीज को अगर आप देखोगे, अब आता है ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स वाले क्वेश्चन है, कंसेप्ट वही रहेगा, आपको मन में आंसर अपने मन में क्या देना है, पहले आंसर देना फटाफट। क्या है, Ujjain was the gateway to north west, true या फॉल्स सिर्फ इतना बताओ। उज्जैन कहां है सबसे पहले ये देखो। अब आपने देखा इंडिया, इंडिया में यहां उज्जैन था, ये पूरा मौर्यन एम्पायर था, तो उज्जैन क्या नॉर्थ वेस्ट तो इधर होता है, तो नॉर्थ वेस्ट में जाने का रास्ता था नहीं, बिल्कुल नहीं। नॉर्थ वेस्ट में जाने के लिए तो तक्षशिला, तक्षशिला यहां पे था। उज्जैन तो क्या था, नॉर्थ और साउथ को कनेक्ट करता था ना। तो ये जो स्टेटमेंट लिखा है, ठीक है, इरेज कर देने दो पहले इसे। ये जो स्टेटमेंट लिखा है ये क्या है, ये स्टेटमेंट गलत है तो इसमें हम क्या लिखेंगे? फॉल्स लिखेंगे। आ गया समझ में? तो ये फॉल्स हो गया। Ujjain is the gateway to north to south, north से साउथ जाने के लिए वो इस्तेमाल किया जाता था, तो इससे फॉल्स लिख देते हम। अगला देखो क्या है, Chandragupta idea were written down in the Arthashastra. अब अर्थशास्त्र किताब है जिससे हमें पता चलता है क्या कि कैसा मौर्यन एम्पायर था। किसने लिखी थी? कौटिल्य ने। कौटिल्य ने लिखी तो आइडिया किसके होंगे? कौटिल्य के होंगे। आंसर सही है, मतलब ये स्टेटमेंट सही है, गलत है? गलत है। गलत है तो क्या लिखेंगे? फॉल्स। सिंपल सी चीज है, ठीक है। तो ये फॉल्स हो गया। अब ये सोचना अपने मन में, Kalinga was the ancient name of Bengal. Bengal का पुराना नाम कलिंग था क्या? ठीक है, तो यहाँ पे ट्रू लिखेंगे या फॉल्स लिखेंगे? तो ट्रू नहीं लिखेंगे, यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे। क्यों? क्योंकि बंगाल नहीं, ओडिशा जो है, ठीक है, प्रेजेंट ओडिशा जो है, तो उसका नाम था कलिंग पहले। अगला question, most Ashokan inscriptions are in Brahmi script, ठीक है, तो ये ट्रू है, ठीक है। ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है तो अर्ली ब्राह्मी से फिर दूसरी स्क्रिप्ट इवॉल्व हुई है, तो अधिकतर पुरानी जो अशोकन इंस्क्रिप्शन, जो अधिकतर इंस्क्रिप्शंस मिले वो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे हुए हैं। क्लियर हो गया ये? तो ये ट्रू फॉल्स। अब इसको ऐसे रट के नहीं जाना है, फॉल्स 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 ट्रू, ठीक। आगे पीछे स्टेटमेंट को समझो, सबसे इंपॉर्टेंट ये कि आपको स्टेटमेंट समझ आना चाहिए। अब कैसे ही क्वेश्चन आ जाए, घुमा के फिरा के आपसे बन जाएगा वो, ठीक है। तो इसे रटना नहीं है, समझना है। क्लियर हो गया ये? फोर्थ पे आओ अब। अगला क्या है? क्वेश्चन आंसर आ गए कुछ हमारे पास में। तो what were the problems that Ashoka wanted to solve by introducing Dhamma, ठीक है, धम्मा के प्रिंसिपल को इंट्रोड्यूस करके Ashoka किन समाज की किन समस्याओं से आ, समाधान चाह रहे थे, ठीक है। तो धम्मा का प्रिंसिपल जब उन्होंने इंट्रोड्यूस किया तो there were a number of problems that troubled Ashoka. कुछ कुछ परेशानी आ, समस्याएँ थी जिससे Ashoka परेशान थे। जैसे क्या थी, क्या क्या परेशानी थी, वही पूछा है क्वेश्चन में। तो he wanted that the slaves should be treated like all other human beings and there should be no religious conflict. धर्म के बीच में जो कंफ्लिक्ट्स थे तो वो ना हो, इस चीज से वो परेशान थे। वो चाहते थे स्लेव्स को इक्वली ट्रीट किया जाए, और इसीलिए उन्होंने क्या किया, इसीलिए उन्होंने धम्मा के प्रिंसिपल को लाए, ठीक है। तो Ashoka wanted to solve which problems, तो Ashoka wanted to solve these problems by introducing Dhamma, ठीक है। तो एक प्रॉब्लम ये हो गई। दूसरी प्रॉब्लम क्या थी, there were quarrel in family and among neighbours, ठीक है, नेबरर्स जो पड़ोसी थे उनके बीच में लड़ाइयां, ठीक है, आ, होती रहती थी। तो उन लड़ाइयों को सुलझाने के लिए जो एक फैमिली के अंदर भाई भाई लड़ रहे थे उसे सुलझाने के लिए Ashoka ने धम्मा का प्रिंसिपल का सहारा लिया, ठीक है। Slaves and servants were ill treated, तो स्लेव्स और सर्वेंट जो थे, जो इल ट्रीटेड थे, उन्हें सही तरह से ट्रीटमेंट मिले, ठीक। फिर क्या है, decided to overcome this problem and try to solve such other problems with the introduction of his Dhamma. तो ये सारी जो समस्याएँ थी और इसके साथ साथ जो दूसरी भी समस्याएँ थी उन्हें सॉल्व करने के लिए Ashoka ने धम्मा के प्रिंसिपल को अडॉप्ट किया। क्लियर हुआ? तो अब देखो इसी क्वेश्चन से जुड़ा अगला क्वेश्चन भी है, what were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma, ठीक है। जो मैसेज था धम्मा का वो लोगों तक पहुँचाने के लिए Ashoka ने क्या तरीके का इस्तेमाल किया, किस तरीके का इस्तेमाल किया, ठीक है। अब मन में जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए जैसे ही पूछा। तो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म क्या लिखोगे, धम्मा महात्मास को अपॉइंट किया था ऑफिशियल्स को, जो क्या करेंगे जगह जगह जाके, ठीक है, they would go to different places and spread the message of Dhamma. ठीक है, तो Ashoka adopted several measures to spread the message of his Dhamma. What were those measures? तो he himself set an example before the people strictly following ahimsa. ठीक है, अहिंसा मतलब क्या? नॉन वायलेंस। तो उन्होंने खुद लोगों को पहले, जैसा हम बोलते हैं ना, जो आप बोल रहे हो पहले करके दिखाओ एक बार। तो Ashoka ने बोला कि हमें नॉन वायलेंस को अडॉप्ट करना है। बुद्धिज्म में अहिंसा का जो पाथ है, ठीक है, जो अहिंसा का पथ है उस पर चलना है हमें। तो उन्होंने यही बोला कि मैं खुद क्या कर रहा हूं, आज से मैं लड़ाइयां छोड़ रहा हूं। कलिंग वॉर के बाद उन्होंने कभी लड़ाई नहीं लड़ी, ठीक, ये हो गया। He appointed some officials known as Dhamma Mahatma to spread and explain the message of Dhamma. ठीक है, तो उन्होंने धम्मा महात्मा कुछ ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया, ये ध्यान रखना, ताकि क्या हो, जो धम्मा का मैसेज है वो लोगों तक पहुंचाया जा सके। क्लियर। फिर क्या होता है, he engraved the principle of Dhamma on rocks and pillars. तो पत्थरों पे, चट्टानों पे, पिलर्स पे उन्होंने क्या किया, धम्मा का जो मैसेज है वो लिखा, ताकि आज वो, आज उनके बाद में जो आने वाली जनरेशन है वो इस चीज को समझ सके, धम्मा के प्रिंसिपल को समझ सके। He built roads, dug wells and built rest house. तो धम्मा के प्रिंसिपल को उन्होंने ऐसे भी फैलाया कि भलाई करो, उन्होंने रोड बनाए, कुएं बनाए, रेस्ट हाउस बनाए, ठीक है। He arrange for medical treatment for both human beings and animals. तो ये सारे तरीके थे जिसके चलते उन्होंने क्या किया, धम्मा के प्रिंसिपल को, धम्मा के आइडिया को लोगों तक पहुंचाया। क्लियर हुआ क्वेश्चन नंबर फाइव भी। तो what what were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma? So these were the means adopted by Ashoka to spread the message of Dhamma. Clear हुआ? ठीक है, आगे देखो क्या है अगला question, why do you think slaves and servants were ill treated? सवाल कि आपको क्या लगता है क्यों स्लेव्स और सर्वेंट्स को इल ट्रीटमेंट मिलता था, मतलब उनके साथ गलत होता था, ठीक है, और गलत होता था तो इसमें अब जैसे धम्मा, Ashoka क्या कह रहा है अपने धम्मा के अंदर कि उनके साथ गलत नहीं करना है, तो do you think the orders of emperor would improve their condition? क्या आपको लगता है कि अगर एम्परर ऑर्डर दे देंगे तो उनकी कंडीशन सुधर जाएगी? तो हाँ, एम्परर के ऑर्डर से कंडीशन सुधर जाएगी, ठीक है। Give reasons for your answer, आपको इस आंसर को सपोर्ट करने के लिए क्या देना है, रीजंस देना होंगे। तो yes, we think that the slaves and servants were ill treated in society, ill treated in society because they have no political rights, ठीक है। स्लेव्स के साथ में इल ट्रीटमेंट होता था क्योंकि उनके पास कोई अधिकार नहीं होते थे, कोई पॉलिटिकल राइट्स नहीं होते थे। The order of the emperor could have made the slaves free, ठीक है। और जब आ, राजा खुद बोलेंगे कि स्लेव्स के साथ में इल ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए, हम उन्हें पॉलिटिकल राइट दे रहे हैं, अधिकार नहीं थे तभी उनका हनन होता था, तभी उनके साथ गलत होता था। अब राजा ने खुद बोल दिया कि नहीं, इनका अधिकार है, इनके साथ में आपको इल ट्रीटमेंट नहीं करना है, तो the order of emperor could have made the slave free, ठीक है। If the servants were ill treated then the master could be punished, और अगर आप सर्वेंट्स के साथ में, स्लेव्स के साथ में गलत करोगे then the master would be punished. जब ये चीजें होंगी तब जाके कहीं ना कहीं स्लेव्स के राइट्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। राजा का ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा यहाँ पे। क्लियर हुआ? तो इसी के साथ में लास्ट क्वेश्चन था, इसी के साथ में हमारा चैप्टर जो है Ashoka the emperor who gave up war, ये पूरी तरह से कंप्लीट होता है। सारे क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए, थ्योरी पार्ट पे भी हमने सारी चीजों को देख लिया है, ठीक है। तो अब हम क्या कहेंगे, फाइनली हमारा चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हुआ।
पूर्ण आहुति देते हैं, स्वाहा बोलते हैं, ठीक है। Chapter पूरा कंप्लीट हुआ। कैसा लगा, समझ में आई चीजें नहीं आई है, कमेंट सेक्शन में बताना। मजा आया ये भी बताना, नहीं आया तो वो भी बताना, ठीक है। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिकली वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available हैं। इन वीडियो लेक्चर्स को आप यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर दोनों जगह देख सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो से अगला Chapter स्टार्ट करेंगे, नया Chapter स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं वहां पर। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.